Hello everyone, welcome to Maitree Pathshala. Hope you all are safe and healthy. So आज की इस क्लास में मैं आपके साथ शेयर करूंगी क्लास थर्ड की मैथ worksheet, जो कि आपको यूटी टाइम में प्रैक्टिस करने में काफ़ी हेल्प करेगी। और यदि आप बच्चों को समर हॉलीडे होमवर्क देना चाहते हैं तो उसमें भी ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर की जो worksheet है ये आपको काफ़ी हेल्प करेगी। चैप्टर के हम टू पार्ट्स ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज की जो worksheet है इसमें हम इसका Part 3 डिस्कस करेंगे। फर्स्ट हमारा है form the smallest and greatest number using the given digit. जो आपको यहाँ पे कुछ डिजिट दी गई है, इनका यूज करते हुए आपको एक स्मॉलेस्ट, अ, नंबर बनाना है, एक आपको ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है। सो, यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर हमें तीन डिजिट दी गई है, 8, 3 एंड 0। तो सबसे पहले हम इसका स्मॉलेस्ट नंबर बना लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगी हम इसका ग्रेटेस्ट नंबर कैसे बनाएंगे। तो आपको एक बात याद रखनी है, जब भी आपको स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है तो नंबर्स को हमेशा आपको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। सो, यहाँ पे हम असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करके इन नंबर से स्मॉलेस्ट नंबर बनाते हैं। लेकिन आप एक चीज देख रहे होंगे, इसमें जो जीरो है, सबसे छोटा नंबर हमारा, जो सबसे छोटी डिजिट है वो हमारी यहाँ पर जीरो है। तो यदि मैं जीरो को सबसे पहले रखती हूँ, फिर थ्री लगाती हूँ, फिर एट लगाती हूँ, तो यहाँ पर जो ये नंबर है ये हमारा थ्री डिजिट का नहीं होगा, क्योंकि जब भी जीरो किसी भी, अ, नंबर के बिगनिंग में आता है, शुरुआत में आता है, तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होती है। सो जो ये नंबर है ये आपका 38 हो गया, लेकिन ये हमारा टू डिजिट का नंबर हो गया और यहाँ पे हमें दी गई है थ्री डिजिट। हमें थ्री डिजिट का यूज करते हुए उस नंबर को बनाना है। जब भी आपको जीरो डिजिट दी जाएगी और आपको स्मॉलेस्ट नंबर बनाने के लिए कहा जाएगा तो जीरो को आप कभी भी फर्स्ट नंबर पर नहीं रखेंगे, जीरो को हमेशा आप लेफ्ट साइड से सेकंड नंबर पर रखेंगे। इस तरह से आपका सबसे स्मॉलेस्ट नंबर बन जाता है। उसके बाद हम इसका ग्रेटेस्ट नंबर बनाते हैं। ग्रेटेस्ट नंबर बनाते समय आपको नंबर्स को डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको अरेंज करना होता है। डिसेंडिंग ऑर्डर में नंबर्स को लगाने का मतलब होता है स्मॉल टू बिग, और डिसेंडिंग ऑर्डर में नंबर को लगाने का मतलब होता है बिग टू स्मॉल। सो यहाँ पर हम इन नंबर्स को बिग टू स्मॉल के ऑर्डर में लगाएंगे, 8, 3 एंड 0। जब हम ग्रेटेस्ट नंबर बनाते हैं तो जीरो को सबसे एंड में रखेंगे, और जब हम स्मॉलेस्ट नंबर बनाते हैं तो जीरो को हमेशा लेफ्ट साइड से हमेशा सेकंड नंबर पर रखेंगे, चाहे आपको तीन डिजिट दे रखी हो, चार दे रखी हो या पांच दे रखी हो, ये मैटर नहीं करता है। सो जीरो को हमेशा सेकंड प्लेस पर रखेंगे, और जब ग्रेटेस्ट नंबर बनाते हैं तो जीरो को हमेशा आप लास्ट में रखेंगे, क्योंकि जीरो सबसे छोटा नंबर होता है और ग्रेटेस्ट का मतलब होता है नंबर्स को जो डिजिट दी गई है उनको डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको अरेंज करना है, मींस बिग टू स्मॉल के ऑर्डर में उन्हें अरेंज करना होता है। नेक्स्ट एक और हम इसका कर लेते हैं, इसको आपको इजीली समझ आ जाएगा।
थ्री फाइव वन से स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है। सो हम क्या करेंगे, इनको असेंडिंग ऑर्डर में लगाएंगे। वन थ्री फाइव, ये हो गया हमारा स्मॉलेस्ट नंबर और हम इसे ग्रेटेस्ट नंबर बनाएंगे यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर में फाइव थ्री वन, ये हमारा ग्रेटेस्ट नंबर हो गया। ऐसे इन सभी सम्स को हम सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट हमारा है circle the smallest number and tick the greatest number. जो स्मॉलेस्ट नंबर है उसे आपको सर्कल करना है और जो ग्रेटेस्ट नंबर है उसे आपको टिक करना है। फर्स्ट रो में जो हमें नंबर्स दिए गए हैं हमें इनमें देखना है जो स्मॉलेस्ट कौन सा है और हमारा ग्रेटेस्ट कौन सा है। फर्स्ट रो में हम देखते हैं नंबर्स को कंपेयर करते हैं, इन सब की जो फर्स्ट डिजिट है वो हमारी सेम है। सो हम सेकंड डिजिट को कंपेयर कर लेते हैं। यहाँ पे सेवन है, वन है, फाइव एंड वन है। तो सबसे जो बड़ा नंबर है वो हमारा निकल के आ रहा है two thousand seven hundred fifteen. So हम इसको टिक कर देते हैं और सबसे स्मॉलेस्ट नंबर हमारा कौन सा होगा, two thousand one hundred fifty seven, इसको हम सर्कल कर देते हैं। थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी थ्री, इसको हम यहाँ पर टिक कर देंगे और सर्कल करेंगे सबसे स्मॉलेस्ट नंबर को। सो two thousand three hundred eighty six. Numbers को किस तरह से हमें स्मॉलेस्ट को फाइंड आउट करना है, किस तरह से हमें ग्रेटेस्ट को फाइंड आउट करना है, ये हम डिजिट को कंपेयर करते हैं लेफ्ट साइड से, जो मैं आपको पार्ट वन और पार्ट टू की वीडियोस में आपको समझा चुकी हूँ। नेक्स्ट हमारा है सबसे ग्रेटेस्ट नंबर हमारा कौन सा होगा, सबसे ग्रेटेस्ट नंबर होगा हमारा एट थाउजेंड और सबसे स्मॉलेस्ट नंबर हमारा कौन सा होगा फोर थाउजेंड, तो इसको हम सर्कल करेंगे। नेक्स्ट हमारा है identify even and odd. Even and odd को आपको आइडेंटिफाई करना है यहाँ पे। सो, जो इवन है उसके आगे हम ई लिखेंगे, जो हमारा ऑड है उसके आगे हम ओ लिख देंगे। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए इवन नंबर क्या होते हैं हमारे, ऑड नंबर क्या होते हैं। इवन नंबर हमारे वो होंगे जिनके पीछे आपको जीरो, टू, फोर, सिक्स और एट लिखा होगा, उस जिस नंबर के पीछे वो होंगे हमारे इवन और ऑड। इनके अलावा जो भी नंबर होंगे जैसे कि हमारा है one, three, five, seven and nine, यदि हमारे किसी भी नंबर के पीछे ये डिजिट आते हैं सो वो होगा हमारा ऑड, और यदि ये डिजिट आते हैं सो वो नंबर होगा हमारा इवन। वो नंबर्स हमारे टू से डिवाइड हो जाते हैं वो होंगे हमारे इवन, और जो नंबर्स हमारे टू से डिवाइड नहीं होते हैं वो होंगे हमारे ऑड नंबर्स। इस तरह से भी आप इसको लर्न कर सकते हैं या आप डिजिट के अकॉर्डिंग भी इस चीज को याद रख सकते हैं। सो फर्स्ट हम अपना नंबर देखते हैं। सिक्सटी फोर में लास्ट में हमारा फोर लिखा है, इसका मतलब ये हमारा क्या है, इवन नंबर है। यहाँ पर सेवन लिखा है, ये टू से डिवाइड नहीं होगा, सो यहाँ हमारा ऑड नंबर है। नाइन है, टू से डिवाइड नहीं होगा, ये हमारा ऑड नंबर है। फाइव लिखा है, टू से डिवाइड नहीं होगा, ये हमारा ऑड नंबर है। थ्री है ऑड नंबर, फोर है हमारा इवन नंबर, टू है हमारा इवन नंबर, थ्री है हमारा ऑड नंबर, ज़ीरो, ज़ीरो भी हमारा किसमें आएगा, इवन नंबर में आएगा। टू हमारा इवन नंबर में आएगा, फाइव हमारा ओड नंबर में आएगा, फाइव हमारा यहाँ पे भी ओड नंबर में आएगा। आपको पूरी जो नंबर है उसको रीड करने की जरूरत नहीं है, जो आपका लास्ट में जो डिजिट आ रहा है उसके अकॉर्डिंग आप बता सकते हैं कि जो ये नंबर है हमारा इवन है या ऑड है। नेक्स्ट हमारे एट दिया गया है, इवन नंबर है और हमारा टू से डिवाइड भी हो जाएगा। एट है हमारा इवन नंबर, टू से इजीली डिवाइड होगा। सिक्स हमारा इवन नंबर है और टू भी हमारा इवन नंबर है। इस तरह से आप कम टाइम में इवन और ऑड का पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है write whether the sum is even और ऑड। आपको बताना है जो ये नंबर्स दिए गए हैं इनको ऐड करने पर जो नंबर होगा वो आपका इवन होगा या ऑड होगा। बट यहाँ पे कंडीशन लगा दी गई है विदाउट एक्चुअली एडिंग, आपको इन्हें ऐड नहीं करना है, बिना ऐड किए आपको बताना है कि जो इनका टोटल आएगा वो हमारा इवन होगा या ऑड होगा। सो, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की एक ट्रिक है, मैं आपको वो बता देती हूँ। सो, यहाँ पर आप उस चीज को समझने की कोशिश करें। अब देखिए, यदि हम किसी भी दो ओड नंबर को यहाँ पर ऐड करते हैं, जैसे कि यहाँ पे ओड नंबर मैं फाइव ले लेती हूँ और थ्री ले लेती हूँ, ये दोनों हमारे ओड नंबर है। जब भी हम किन्हीं टू ओड नंबर को ऐड करेंगे तो जो हमारा सम आएगा वो हमेशा इवन होगा। यहाँ पर फाइव और थ्री क्या होते हैं, एट होते हैं, तो हमारा क्या आ गया, ये इवन नंबर आ गया। फर्स्ट आपकी कंडीशन यही होगी कि जब भी हम किन्हीं दो ओड नंबर को ऐड करते हैं तो जो उसका टोटल आएगा वो हमेशा उसका इवन होगा। सेकंड हमारी कंडीशन है इसमें कि जब भी हम दो इवन नंबर को ऐड करेंगे, जैसे कि मैंने एट ले लिया और यहाँ पे ले लिया टू, तो दोनों हमारे इवन नंबर है। जब भी हम किन्हीं दो इवन नंबर को ऐड करेंगे तो जो इसका टोटल आएगा वो हमेशा क्या होगा, वो हमेशा हमारा इवन होगा। जो टेन है यानी कि इसमें जीरो आ रहा है तो ये हमारा क्या है, इवन नंबर है। सेकंड कंडीशन आपकी ये हो गई कि जब भी दो इवन नंबर को ऐड किया जाता है तो उसका टोटल भी इवन आएगा, जब दो ओड नंबर्स को ऐड किया जाता है तो उसका टोटल हमेशा इवन आएगा। थर्ड कंडीशन हम इसकी समझ लेते हैं कि जब एक नंबर तो हमारा ओड हो और एक नंबर हमारा इवन हो, नाइन हमारा ओड हो गया, टू हमारा हो गया इवन, तो जो इसका टोटल आएगा वो हमेशा आपका ओड होगा। जैसे नाइन और टू क्या हो गए हमारे, इलेवन हो गए, तो ये वन क्या है हमारा ओड है। तो जब भी हम किसी एक ओड नंबर हो और एक इवन नंबर हो, जब हम उनको ऐड करते हैं तो जो उसका टोटल आएगा वो हमेशा हमारा ओड नंबर होगा। सो इन तीन कंडीशन को आप कहीं भी अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं और आप उस चीज़ को लर्न कर सकते हैं। तब यदि आपको इन सभी कंडीशंस का पता होगा तो आप हमेशा फाइंड बिना ऐड किया फाइंड आउट कर लेंगे कि जो इसका टोटल आएगा, जो इसका सम आएगा वो हमारा इवन होगा या हमारा वो ओड होगा।
सो, यहाँ पर हमारे फर्स्ट नंबर देखिए 54 और 92। 4 हमारा क्या है? इवन नंबर, 2 हमारा क्या है? इवन नंबर। और मैंने आपको क्या बताया कि जब दो इवन नंबर को हम ऐड करेंगे जो सम आएगा वो हमारा क्या आएगा? इवन आएगा। नेक्स्ट हमारा है यहाँ पर है 1 और ये हमारा है 6। 1 क्या है हमारा? ओड नंबर और 6 क्या है हमारा? इवन नंबर। जब भी हम किसी ओड या इवन नंबर को, जब हम किसी ओड और इवन नंबर को ऐड करते हैं जो टोटल आएगा वो हमेशा क्या होगा हमारा? ओड होगा। यहाँ पर, यहाँ पर 8 है, यहाँ पर 1 है, ये हमारा क्या हो गया? इवन प्लस ये हमारा क्या हो गया? ओड। जब इनका टोटल होगा तो जो नंबर आएगा वो हमारा क्या होगा? ओड नंबर होगा। यहाँ पे 2 है, ये हमारा 4 है, ये भी हमारा इवन नंबर है, ये भी हमारा इवन नंबर है। जब इवन नंबर्स को ऐड किया जाता है तो उसका जो टोटल होगा वो भी क्या होगा हमारा? इवन होगा। यहाँ पे 3 है, ये हमारा 4 है, ये ओड है, ये हमारा इवन है। जब हम किसी भी ओड इवन नंबर को ऐड करते हैं जो उसका सम क्या होगा वो हमारा ओड होगा। यहाँ पे 43 है, 65 है, दोनों हमारे ओड नंबर है। ओड नंबर को जब ऐड किया जाता है तो आंसर हमारा क्या होगा? आंसर होगा हमारा इवन नंबर। अब आप देखिए, आप इसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। किस तरह से आप इसको ऐड करके देखिए। जब आपने 43 में 65 को ऐड किया तो 5 और 3 8, 6 और 4 हमारे हो गए 10, तो हमारा नंबर क्या आ रहा है? इवन आ रहा है। तो इस तरह से आप जब समझेंगे कॉन्सेप्ट को तो आप इजीली इन्हें सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है फिल इन द ब्लैंक्स। आपको इन ब्लैंक्स को फिल करना है। The smallest 4 digit number, सबसे छोटा आपका 4 डिजिट नंबर क्या होगा? सबसे स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर होगा हमारा 1000। The place value of a digit dash 10 times as you move on one place from right to left. अब इस क्वेश्चन को, इस स्टेटमेंट को आप ध्यान से समझिए कि जो आपकी प्लेस वैल्यू है वो आपकी 10 टाइम इंक्रीज हो जाती है जब आप राइट टू लेफ्ट आप मूव करते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा 7, 3, 9 एंड 4। सो ये हमारा वंस प्लेस, ये टेंस प्लेस, ये 100 है और ये हमारा 1000 है। आप ये हो गया आपका राइट एंड ये हो गया आपका लेफ्ट। जब आप राइट टू लेफ्ट, जब आप राइट से लेफ्ट की तरफ जाएंगे तो जो आपकी प्लेस वैल्यू है वो 10 टाइम आपकी इंक्रीज हो जाती है। जैसे कि वंस में हमारा क्या होगा, 0 टू जो 9 नंबर होते हैं हमारे वंस में हो गए, टेंस में हमारा 10 होता है और 100 में क्या होता है हमारा 100। सो जो 100 से 10 इन दोनों के बीच में हमारा 10 टाइम का डिफरेंस आ जाता है। जब आप 100 पे हैं और आप 1000 पे जाएंगे तो आपका 1000 हो जाएगा इस तरह से। तो 10 से 100 से 1000 पे जाने के लिए आपको 10 टाइम का आपका इंक्रीमेंट हो जाता है प्लेस वैल्यू में। तो जब आप राइट टू लेफ्ट जब आप बढ़ते हैं तो 10 टाइम का इंक्रीज हो जाती है आपकी जो प्लेस वैल्यू है वो आपकी 10 टाइम इंक्रीज हो जाती है। सो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, इंक्रीज। और यदि एग्जाम में आपसे लेफ्ट टू राइट पूछ लिया जाए तो यदि हम लेफ्ट से राइट की तरफ आएंगे तो जो आपकी प्लेस वैल्यू है वो 10 टाइम आपकी डिक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा है द ग्रेटेस्ट 3 डिजिट नंबर। सबसे बड़ा 3 डिजिट नंबर हमारा कौन सा है? तो वो है हमारा triple nine nine hundred ninety nine. Sum of the place value of the digit, किसी भी डिजिट की जो प्लेस वैल्यू होती है, जो उसका सम यानी कि जो उसका टोटल होता है, वो उस नंबर की क्या होती है, एक्सपेंडेड फॉर्म होती है। सो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हम लिख देंगे यहाँ पे expanded form. The predecessor of the greatest 4 digit number. सबसे पहले आपको यहाँ पता होना चाहिए कि हमारा ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नंबर क्या होगा, 9999। और आपको इसका प्रीडिसेसर बताना है। प्रीडिसेसर बताने के लिए हम क्या करते हैं, जो उसके जस्ट बिफोर में जो नंबर होगा वो हमारा प्रीडिसेसर होगा, और उसके लिए हम इसमें 1 को माइनस करते हैं, 1 को सब्ट्रैक्ट करते हैं। सो यहाँ पे इसका प्रीडिसेसर क्या हो जाएगा, 9998। The smallest 3 digit number form using the digit 350। यहाँ पर आपको कुछ डिजिट दी गई है 3, 5 और 0, इनका यूज करते हुए आपको सबसे स्मॉलेस्ट 3 डिजिट नंबर बना, बनाना है। तो स्मॉलेस्ट का मतलब क्या है, हमें नंबर्स को असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, स्मॉल टू बिग के ऑर्डर में लिखना है। तो यहाँ पे हम इन, इन्हें कैसे लिखेंगे, 0 को कभी भी हम फर्स्ट नंबर पर नहीं लिख सकते हैं। इससे क्या होगा, जो जब भी हम 0 को फर्स्ट प्लेस पे लिखेंगे तो जो उसकी वैल्यू नहीं होगी। सो यहाँ पर 0 को हम सेकंड नंबर पे लिखेंगे, 3 0 5, ये हो गई हमारी इसकी स्मॉलेस्ट जो नंबर है वो हमारा ये हो गया। यदि हमसे वो यहाँ पे ग्रेटेस्ट की कहता तो हम कैसे लिखते, इनको डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखते, 5 3 0, ये हो जाता हमारा इसका ग्रेटेस्ट नंबर। नेक्स्ट है 2000 3 टेंस एंड 2 वंस। आपको इन्हें एक, अ, नंबर में कन्वर्ट करना है। आप इसे नंबर्स में कैसे लिखेंगे, जैसे कि अब पहले हम, अ, पहले हम इसकी टेबल बना लेते हैं, वंस, टेंस, हंड्रेड एंड थाउजेंड तक लिखा है। तो 2 वंस है, 3 टेंस है और 1000 कितने हैं, 2। 100 की हमें यहाँ पे नहीं बताएगा कितने 100, तो हम यहाँ पे क्या लिख लेंगे, 0 लिख लेंगे। 2032 ये हमारा नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट है द सक्सेसर ऑफ 4567 का हमें सक्सेसर बताना है। सक्सेसर का मतलब है जो नंबर हमें गिवन है उसका जस्ट आफ्टर जो नंबर होगा वो हमारा सक्सेसर होगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसमें 1 ऐड कर देंगे। सो हमारा सक्सेसर क्या होगा, 4560।
एट। नेक्स्ट में आपको यहाँ पे साइन यूज करने हैं, नंबर्स को कंपेयर करना है। सो, कौन सा नंबर हमारा इसमें ग्रेटेस्ट है, यहाँ पर लिखा है 3756 और यहाँ पे उस नंबर की एक्सपेंडेड फॉर्म हमें लिखी गई है। हम चाहे तो इनको ऐड करके लिख सकते हैं और यदि आपने प्रैक्टिस ज़्यादा की हुई है, आपने अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझा हुआ है तो आप इजीली इसको इस तरह से लिख लेंगे। सिक्स सेवन फाइव, हमारी एक जीरो और लगेगी एंड थ्री। सो ये एक्सपेंडेड फॉर्म को जब हमने शॉर्ट फॉर्म में लिखा तो हमारा नंबर बन गया 3576। तो इनमें से हमारा कौन सा नंबर बड़ा है, हम फर्स्ट डिजिट को कंपेयर करेंगे, सेम है। सेकंड डिजिट पे जाएंगे, यहाँ पे सेवन है, यहाँ पे फाइव है, तो हमारा जो ये नंबर है ये बड़ा होगा और इसमें हम इस तरह से निशान लगा देंगे। नेक्स्ट हमारा है 8561, 8391। तो फर्स्ट डिजिट सेम है, सेकंड डिजिट पे जाएंगे फाइव एंड थ्री, सो ये नंबर हमारा बड़ा होगा। नेक्स्ट है four thousand six tens three ones, तो थ्री हमारा वंस दिया गया है, सिक्स हमारा वंस है, हंड्रेड पे हमें कुछ नहीं बताया, जीरो लिखेंगे, थाउजेंड हमारा फोर है। सो, एक नंबर हमारा ये हो गया और एक नंबर हमारा ये हो गया, दोनों में से कौन सा नंबर बड़ा है, फर्स्ट डिजिट को कंपेयर करेंगे फोर फोर, सेकंड डिजिट पे आते हैं जीरो एंड सिक्स, तो सिक्स हमारा बड़ा है, सो ये हमारा नंबर हमारा है। Arrange the following numbers in ascending order, in numbers को हमें असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। असेंडिंग ऑर्डर में लगाएंगे यानी कि हम आ, पहले स्मॉल टू बिग की तरफ जाएंगे, स्मॉल टू बिग की तरफ जाएंगे। तो सबसे छोटा नंबर होगा हमारा यहाँ पर फोर थाउजेंड, के बाद होगा five thousand four hundred sixty seven, third number पर six thousand four hundred fifty six and four number पे seven thousand six hundred fifty four. So इस तरह से इन नंबर्स को हम अरेंज कर लेंगे। Arrange the following numbers in descending order, in numbers को हमें डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। डिसेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है बिग टू स्मॉल की तरफ जाना है। तो सबसे बड़ा नंबर हमारा है nine thousand three hundred twenty five, उसके बाद आएगा हमारा five thousand two hundred thirty, second number पर, थर्ड पे आएगा हमारा three thousand two hundred fifty nine and four number पे सबसे स्मॉलेस्ट नंबर होगा हमारा two thousand five hundred thirty nine, ये हमारा फोर नंबर पे आ जाएगा। सो, इस तरह से इन सभी नंबर्स को हम अरेंज कर लेंगे। यहाँ पर हमारी worksheet का एंड होता है। I hope आपको ये worksheet अच्छे से समझ आई होगी। ये आपको जो आपका फर्स्ट चैप्टर Number System वो पूरा समझ आ गया होगा। इसके बावजूद भी आपको कहीं पे डाउट है या कोई टॉपिक आपका छूट गया है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। जल्द ही उसकी जो worksheet है वो अपलोड कर दी जाएगी। Thanks for watching, have a good day.